Everyone, welcome to my YouTube channel FixPro School. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे mobile repair course के बारे में और मोबाइल रिपेयरिंग के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि जो नॉर्मली टेक्नीशियन कहीं पे मोबाइल रिपेयरिंग सीखते हैं, मोबाइल रिपेयरिंग सीखने के बाद में भी अगर वो कहीं और से मोबाइल रिपेयर कराते हैं या कहीं से रिपेयर कराने की ज़रूरत पड़ रही है या बार-बार किसी से पूछने की ज़रूरत पड़ रही है कि ये फ़ोन में क्या प्रॉब्लम होगी, कहाँ से होगी, अगर खुद रिसर्च आप नहीं कर पा रहे तो आपको सेल्फ लर्निंग की भी ज़रूरत है या फिर कहीं से सीखने की भी ज़रूरत है। क्योंकि जब आप मोबाइल रिपेयरिंग सीखते हैं तो आप यही सोच करके सीखते हैं कि मैं मोबाइल रिपेयरिंग सीखूंगा, सीखने के बाद में सही तरीके से हम काम कर पाएंगे, क्योंकि खासकर एंड्रॉयड में ही इतनी ज़्यादा मार्केटिंग है, एंड्रॉयड में इतने ज़्यादा ज़्यादा मॉडल होते हैं कि आपको सीखने की ज़रूरत पड़ती ही है। बट अगर आप सेल्फ लर्निंग करते हैं या फिर आप मोबाइल रिपेयरिंग सही तरीके से सीखते हैं तो इस तरह से जो बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं ये आपको क्लियर होते हैं। फॉर एग्जांपल charging section का कॉन्सेप्ट है, बिल्कुल सिंपल है। वी बस की लाइन होती है, ओवीपी तक जाती है, ओवीपी में जाने के बाद में ये चार्जिंग आईसी में जाती है और इस प्रकार का वीपीएच का एक सर्किट होता है जिसके वीपीएच कॉइल के एक तरफ आपको फ्रिक्वेंसी मिलती है और दूसरा तरफ वोल्टेज मिलता है, जो आप इजीली मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हो। एक एमआईडी की लाइन होती है यहाँ पे, एमआईडी की लाइन जो हम ओटीजी लगाते हैं या पेन ड्राइव लगाते हैं उसके लिए होता है, तो एमआईडी में भी आपको पाँच वोल्ट मिलता है। यहाँ तक बिल्कुल इजी है इस चीज़ को समझना। इसके बाद में अगर फ्यूल गेज अलग से लगी है तो फ्यूल गेज पे ये चार्जिंग का वोल्टेज जाएगा, ठीक है। फ्यूल गेज पे जाने के बाद वी बैट आएगा बैटरी कनेक्टर तक और ग्राउंड की जो लाइन होती है वो इस प्रकार से यहाँ पर कनेक्टेड होगी, ठीक है। इतना सिंपल है ये। और डीएमडीपी की लाइन हमारे सीपीयू के लिए होती है और पावर आईसी तक जाती है। बीच में दो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करने के लिए यहाँ पे दो रजिस्टर लगा देते हैं और ये सीपीयू। इतना इजी ये सर्किट है, ठीक है, समझने के लिए। बट इसी चीज़ को मल्टीमीटर से जब आपको चेक करना हो किसी भी फ़ोन में, उसका एक तरीका होता है और एक प्रैक्टिस आपको करनी होती है। सिर्फ मोबाइल रिपेयरिंग के वीडियोस देख करके आप मोबाइल रिपेयरिंग नहीं सीख सकते या फिर किसी कोर्स को अटेंड करके नहीं सीख सकते। फॉर एग्जांपल हमारे यहाँ जो सिखाया जाता है वो इस प्रकार से सिखाया जाता है कि पहले आपको थियोरेटिकल चीज़ें पूरी क्लियर की जाती है कि कौन सी लाइन कैसे बनती है, कैसे उसकी रीडिंग लेनी है, एक एक चीज़ के बारे में।
जब आप उसकी पूरे स्पेसिफिकेशन को समझते हैं, एब्रीविएशन को समझते हैं, वर्किंग को समझते हैं, रीडिंग को समझते हैं, वोल्टेज को समझते हैं, इसके बाद में अब आप मल्टीमीटर उठा करके काम कर सकते हो या फिर प्रैक्टिस कर सकते हो। मोबाइल रिपेयरिंग सीखने का मतलब ये नहीं कि आपने सीखा, सीखने के बाद में आप मास्टर बन जाएंगे, ऐसा नहीं है। अगर कोई ये सोचता है, कोई भी पर्सन अभी मतलब कि बिगनर है या कहीं पे सीखने के लिए गया है, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आप कहीं पे ट्रेनिंग भी ले रहे हैं, इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि अगर आप किसी मार्केट में दुकान चलाते हैं और इसलिए सीख रहे हैं कि आपके पास जो काम आ रहा है वो आप बना पाएँ या फिर मार्केटिंग सुधर पाए आपके लिए, तो ये चीज़ प्रैक्टिस से ही पॉसिबल है और सेल्फ लर्निंग से ही पॉसिबल है। क्योंकि आप किसी ऐसे पर्सन को कंपटीशन नहीं दे सकते जो पाँच छः साल से रिपेयरिंग कर रहा है और हम ये सोचे कि हम कहीं से सीख करके आएंगे और हमारा एक्सपीरियंस अचानक से बूस्ट हो जाएगा, हम अचानक से रिपेयर करने लगेंगे, ऐसा नहीं होता। सिर्फ चार्जिंग के सेक्शन की मैं बात करूंगा और ऑडियो सेक्शन की बात करूंगा। ऑडियो के सेक्शन में चालू फ़ोन में, फ़ोन चालू है, ऑडियो का सेक्शन है। अब यहाँ पर नो साउंड की प्रॉब्लम है, कोई भी साउंड नहीं आ रहा, ठीक है। ऐसे फ़ोन में काम करना डिफ़िकल्ट होता है। जब कोई कॉल करता है, किसी की क्वेरीज आती है कि भाई मुझे मोबाइल रिपेयरिंग सीखना है, जब उनसे पूछा पूछा जाता है कि वो हर सेक्शन में काम कर लेते बोलते हैं, बट जब काम करना बंदा शुरू करता है तो जब क्वेश्चनिंग करते हैं ग्रुप में, जो क्वेश्चनिंग होती है सबसे ज़्यादा इसमें होती है नेटवर्क में कि नेटवर्क नहीं चल रहा, ऑडियो में साउंड नहीं आ रहा, ठीक है, चार्जिंग स्लो हो रही है, चार्जिंग डिटेक्ट नहीं हो रही। डेड मोबाइल के बारे में बहुत कम लोग पूछते हैं, क्योंकि डेड मोबाइल में जो चाहे आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। अगर फ़ोन में लो बूटिंग है, नो बूटिंग है, हाई बूटिंग है, ऑटो एम्पियर कंजप्शन है, आपको ऑलरेडी पता है कि फ़ोन डेड है, बिल्कुल मरा हुआ है। इस फ़ोन में मुझे जो भी काम करना है ईजिली मैं कर सकता हूँ, जो मेरा एक्सपीरियंस है। बट अगर फ़ोन चालू है, सिर्फ साउंड की प्रॉब्लम है, ऑडियो आईसी उठाने से पहले स्टूडेंट हज़ार बार सोचता है, टेक्नीशियन हज़ार बार सोचता है कि ये डेड ना हो जाए, और कस्टमर तक से भी ये बोल देता है कि भैया फ़ोन में डेड रिस्क है, ठीक है। वहाँ पर भी आपको ये क्लियर नहीं हो सकता, बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जिनका ये प्रॉब्लम होता है पढ़ने के बाद में भी कि ये क्लियर नहीं है कि इसमें ऑडियो आईसी उठानी है कि नहीं उठानी है, इसको ट्रेसिंग कैसे करनी है, चार्ज पंप क्या काम करता है, चार्ज पंप के दोनों साइड रीडिंग क्या होती है, एक कैप है चार्ज पंप वाला, उसके दोनों साइड रीडिंग क्या होती है। फॉर एग्जांपल चलते हैं schematic में, हम schematic में ही देखते हैं। सबसे पहले एग्जांपल के लिए यहाँ पे नीचे में होता है, ये है ऑडियो आईसी। ऑडियो आईसी में यहाँ पर आप देखेंगे दो कैप लगे हैं, इसको कहा जाता है फ्लाई कैप या चार्ज पंप। अब ये जो चार्ज पंप कैप है, इसके दोनों तरफ रीडिंग क्या आती है, एक कैप है, इसको आप चेक करेंगे। अभी नॉर्मली मैं बात करता हूँ, ये कैप दिखाई दे रहा है, यहाँ पर एक साइड ग्राउंड है और एक साइड इसके वोल्टेज आपको मिलेगा, रीडिंग मिलेगी। बट ये दोनों साइड इसका ग्राउंड नहीं है, बट दोनों तरफ क्या रीडिंग मिलेगी, क्या वोल्टेज मिलेगा, ये चीज़ें अगर आपको क्लियर नहीं है तो आप किस बेस पे फिर इसको चेक करेंगे सर्किट को, हॉट टेस्टिंग आप कैसे करेंगे। एक और चीज़, ये जो कैप लगा हुआ है पीवीडीडी का, पीवीडीडी और ये चार्ज पंप, ये दोनों आपस में इंटरकनेक्टेड है, मतलब कि दोनों में से कोई भी एक रिमूव हो जाएगा तो एक का काम अधूरा ही रहेगा, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात यह है टेक्नीशियन के लिए, अगर वो मोबाइल रिपेयरिंग सीख भी लेते हैं कहीं से, लेकिन उनको पता ही नहीं कि किसी लाइन को चेक कैसे करना है, तो किस बेस पे हम चेक करेंगे और रिपेयर कैसे करेंगे, हम समझेंगे कैसे कि सेक्शन में दिक्कत कहाँ पर है। आईसी ठीक लग रही है, रीडिंग ओके लग रही है, और जब आप मल्टीमीटर से चेक कर रहे हैं हॉट टेस्टिंग में तो वोल्टेज इनपुट हो रहा है, चार्ज पंप के दोनों तरफ कुछ ना कुछ मिलेगा ही। तो हम क्लियरिफाई कैसे करें कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ पर है। और जब क्लियरिटी नहीं होगी तब तो हमसे पूछेंगे कि भाई सब कुछ ओके है, रीडिंग ओके, कहीं पे शॉर्टिंग नहीं, कहीं पे लीकेज नहीं, कहीं ओपन सर्किट नहीं, अभी प्रॉब्लम कहाँ पर है। तो ऐसे में दो ही चीज़ होगी, या तो आप किसी से पूछेंगे या सेट रिटर्न करेंगे या फिर किसी और से आप रिपेयर करवाएंगे। सीखने के बाद भी कहीं पर भी आप सीखने के लिए जाते हैं तो सबसे पहले ये बेसिक चीज़ें हैं, ये चेक कैसे होगा, इसका रीडिंग कैसे आएगा, भाई आपको नहीं पता, आपको पूछना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। दूसरा, 5G के बारे में बात करते हैं, 4G के बारे में ही बात करते हैं पहले, क्योंकि मैंने ये देखा है कि अभी लोग 5G सीखने के लिए पूछते हैं बट 4G के बारे में पूरा नहीं पता होता। जितने भी स्टूडेंट की क्वेरीज आती है, भैया 5G सिखाते हैं क्या? 5G आप तब सीखोगे जब आपको 4G clear होगा। 4G के सेट आपसे अगर रिटर्न जाते हैं और आप 5G सीखना चाहते हो तो फिर क्या बोलना, इसमें कुछ नहीं बोल सकते। यहाँ पर देखो, ये है कौन सी आईसी है, ये पीए है, पावर एम्पलीफायर है, ये वाली लंबी वाली आईसी। पावर एम्पलीफायर में कितनी लाइन होती है जो आप मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं?
ये पहले आपको क्लियर होना चाहिए, क्योंकि आप जब कूल टेस्टिंग करते हैं, आप कोई भी टेक्नीशियन नॉर्मली आप देखेंगे जितने भी टेक्नीशियन हैं वो एक ही काम करेंगे। जब भी फ़ोन आता है बनने के लिए, या तो हॉट टेस्टिंग वोल्टेज चेक करेंगे, कूल टेस्टिंग में जो चेक करेंगे पैरेलल टेस्टिंग करेंगे। पैरेलल टेस्टिंग का मतलब है डायोड वैल्यू या होम्स में रख करके इसको चेक किया जाता है। अब चेक यहाँ पे सिर्फ दो तीन चीज़ें होती है, वोल्टेज होता है, ज़्यादातर लोग तो वोल्टेज ही चेक करते हैं, उसके आगे कुछ बढ़ते ही नहीं। लेकिन नॉर्मली अगर आपको ये मालूम है कि इसमें क्या-क्या चीज़ें चेक करनी है तो थोड़ा आप मेहनत करोगे, स्कीमेटिक खोलोगे, वहाँ पर आप देखोगे वोल्टेज, S D S C L, ये चीज़ें आपको देखनी है, ठीक है। इसके बाद में आपके एरिया में कौन सा बैंड काम करता है उसके बेस पे भी आप काम करेंगे। रेडियो ऑन ऑफ है, रेडियो ऑफ क्यों होता है, रेडियो ऑन क्यों होता है, ठीक है। रेडियो ऑन ऑफ का रीज़न क्या है। अब कोई बोलता है मेरे फ़ोन में रेडियो ऑफ आता है, डब्ल्यू टी आर चेंज कर दिए, लेकिन किस बेस पे किए ये भी पता होना चाहिए। डब्ल्यू टी आर क्या पता सही होता, और आपने जो आई सी लगाए, लगाते समय आपसे भी डेड हो सकती है, इंटरनली ख़राब हो सकती है, क्योंकि ट्रांस रिसीवर आईसी को आप ज़्यादा हीट नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, एक एक लाइन की रीडिंग क्या होगी और किस लाइन को आप चेक कर सकते हैं किसको नहीं कर सकते ये भी पता होना चाहिए, और किस बेस पे आप किसी आईसी को बदलते हो, ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। अब देखो, जनरली लोग जब पूछते हैं कि आप फाइव जी सर्किट पढ़ाते हैं क्या, तो मैं उनसे यही पूछता हूँ फोर जी क्लियर है कि नहीं है। अब मेरे ये पूछने से कई लोगों को ये लग जाता होगा कि हो सकता है ये लोग फाइव जी नहीं पढ़ाते होंगे, ठीक है। जब मैं ये चीज़ पे जोर देता हूँ कि आपको फोर जी क्लियर है कि नहीं, थ्री जी क्लियर है कि नहीं, टू जी समझ में आता है कि नहीं, समझ में बात करके पता चल जाता है कितना पता है कितना नहीं पता। बट आप खुद ही इमेजिन करो इस चीज़ को, कोई पर्सन है जो टू जी सेट रिटर्न कर रहा है, नहीं बन रहा उससे, टू जी सेट नहीं बना पा रहा, रिटर्न कर रहा है, और वो पूछ रहा है फाइव जी सर्किट आप पढ़ाएंगे और क्या-क्या पढ़ाएंगे इसमें। अब मैं क्या बताऊं उसमें, अगर बेस बैंड के बारे में, बैंड फिल्टर के बारे में, स्पेक्ट्रम के बारे में अगर कुछ पता नहीं है तो उसमें हम आगे क्या डिस्कस करें।
अब मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि 5G सर्किट का जो हम बहुत ज़्यादा ये बनाते हैं कि हवा मचाते हैं कि 5G सर्किट मतलब कि बहुत डिफ़िकल्ट या 5G का कोर्स लॉन्च हुआ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। 5G में बहुत सिंपल सर्किट है, जितना आप 4G रिपेयर करते हैं, 2G 3G रिपेयर करते हैं वैसा ही है, बट 4G सर्किट से ज़्यादा आसान है 5G सर्किट, ठीक है। 4G से बहुत ज़्यादा आसान है 5G सर्किट। क्यों है, अगर आपको जानना है आप नीचे दिए नंबर पे कॉल करके संपर्क करें, मैं आपको बिल्कुल बताता हूँ कि ये आसान क्यों है। अगर आप 5G सेट रिपेयर कर रहे हो सीखने के बाद में, तो अगर 10 में से 4 सेट आप 4G के बनाते हो तो 10 में से 8-9 सेट आपके 5G के बनेंगे। इतना ज़्यादा ये सेक्शन बहुत इजी है, क्योंकि सर्किट जब डेवलप होता है, जब टेक्नोलॉजी डेवलप होती है तो उसको रिपेयर करना और ज़्यादा आसान होता है, ना कि मुश्किल। जब कोई कंपनी अपने सर्किट पे आर एन डी करती है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करती है, तो इसका मतलब ये कर रहा है वो कि इस सर्किट को रिपेयर करने में क्या डिफ़िकल्टीज आती थी हमारे जो टेक्नीशियन है, मतलब कि कंपनी के, कंपनी अपने हिसाब से सोचती है कि जो हमारे सर्विस सेंटर हैं वहाँ जो टेक्नीशियंस हैं उनको ये रिपेयर करने में दिक्कत कहाँ आती है, उस चीज़ को उन्होंने दूर किया है। अब इसमें से क्या चीज़ों जो हैं, क्या चीज़ें हैं जो इम्प्रूवमेंट हुई है, इम्प्रूव हुई है, उस चीज़ को जानना चाहते हैं तो आप नीचे दिए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो कोर्स ज्वाइन भी कर सकते हैं। और बाकी अगर आप ये सोचते हो कि 5G सर्किट पढ़ाएंगे, 5G पूरे डिटेल में पढ़ाया जाता है, हर एक सर्किट डिटेल में पढ़ाया जाता है, इवन यहाँ तक इसकी एक एक पॉइंट जो है इसके कॉन्फ़िगरेशन को बताया जाता है कि इसका एब्रीविएशन क्या है, इसकी वर्किंग क्या है, रीडिंग क्या है, वोल्टेज क्या है, ख़राब होने पर क्या प्रॉब्लम आएगी। आप चाहो तो क्लास में पूरे एक एक लाइन की लिस्ट बना सकते हो। किसी भी आईसी को आप पढ़ना चाहते हैं, मान लो यहाँ पर, अब इसमें दो होती है, हाई बैंड और लोअर बैंड, ठीक है। 5G में हायर बैंड और लोअर बैंड। अभी हम ये देख लेते हैं हायर बैंड कौन सी होगी इसमें, ये होगी इसमें लोअर बैंड, ठीक है। अब इसमें कौन कौन सी लाइन, इसमें कितने जो पैड दिए हुए हैं, इसमें जितने भी पैड हैं उसमें एक एक लाइन उसकी रीडिंग क्या होनी चाहिए, उस पर वोल्टेज क्या होना चाहिए, अगर वोल्टेज है तो, फ्रीक्वेंसी है तो क्या, और आपको इंडिया में रहते हुए अगर आप इसको रिपेयर कर रहे हैं तो कौन सी लाइन आपको चेक करनी है और कौन सी छोड़ देनी है, ये भी पता चलना चाहिए। रेडियो ऑफ कब आएगा, रेडियो ऑन कब आएगा, एपीटी क्या काम करेगा, हर एक चीज़ के बारे में डिटेल में जब तक आप नहीं पढ़ोगे, उसको पढ़ने के बाद जस्ट अगले दिन लगभग शॉप में हमारे पास में कम से कम नहीं नहीं मैं मान के चलें 10 से 11 घंटे होते हैं काम करने के। 10 से 11 घंटे में अगर हम दो घंटे भी निकालें या एक घंटा भी निकालें प्रैक्टिस के लिए, स्टडी के बाद, गारंटी है आप हर सेक्शन अच्छे से सीखोगे। जितने भी सेक्शन हैं आप बहुत अच्छे से काम कर पाएंगे और जिसमें डिफ़िकल्टी आती है अगले दिन आप उसमें क्वेश्चन भी कर सकते हैं, जेन्युइन क्वेश्चन कर सकते हैं। ये नहीं कि आपको कन्फ्यूज़न है मैं इसको पूछ लूँ क्या, तो पूछ लेते हैं। ये क्वेश्चन का रिप्लाई मिल भी जाए तो कोई काम का नहीं होता। अगर आपने प्रैक्टिस किया, क्लास अटेंड करने के बाद में अगले दिन आपने प्रैक्टिस किया, वहाँ पर आपको दिक्कत आई, रीडिंग आपने लिया, रीडिंग में आपको समझ में नहीं आया, कन्फ्यूज़न हुआ, वो है जेन्युइन क्वेश्चन। अगर आप वो करेंगे अगले दिन तो आपको रिप्लाई मिलेगा, क्लियरिटी मिलेगी, उसके बाद आप समझ पाएंगे कि ट्रबल शूटिंग करना और फॉल्ट फाइंडिंग करना कितना इजी है अगर समझ में आए तो। बाकी इस वीडियो में बहुत ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगा, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ एक प्रकार से इंट्रोडक्शनली वीडियो है। और दूसरा, इस वीडियो को बनाने का ये भी एक कारण है कि नॉर्मली टेक्नीशियन फ़ोन रिपेयर क्यों नहीं कर पा रहे सीखने के बाद में भी। अगर हम ये बोले कि इस इंस्टीट्यूट की गलती है, तो इंस्टीट्यूट की गलती तब होगी अगर आपने प्रैक्टिस किया, पढ़ाने के बाद में प्रैक्टिस किया, आपको नहीं समझ आया, रीडिंग लेने से नहीं समझ आया, आपने पूछा, रिप्लाई नहीं मिला, तब वो गलत है। बट किसी ने पढ़ाया और आप पढ़ करके आ गए और आपसे नहीं बना तो फिर आपकी गलती, ठीक है। क्योंकि अब मैं हर इंस्टीट्यूट को गलत बोलूँगा तो ये भी गलत हो जाएगा, बहुत सारे इंस्टीट्यूट को गलत बोलूँ तो भी गलत है। इसलिए आपको अपनी जिम्मेदारी समझनी है। ये वीडियो आपके लिए ही बनाया गया है। इस वीडियो को देखने के बाद में भी आप किसी इंस्टीट्यूट में जाते हो और जाने के बाद में ये सारी चीज़ें आप नहीं करते तो फिर आपकी गलती। सबसे पहले आपको यही करना है, जो भी पढ़ाया जाता है उसको डिटेल में पढ़ें, पढ़ने के बाद में उसमें जो कन्फ्यूज़न लगे क्वेश्चनिंग करें और प्रैक्टिकल उस चीज़ को करके देखें। प्रैक्टिकल करने में अगर आपको कन्फ्यूज़न हो वो भी क्वेश्चन करें, क्योंकि आप किसी जगह ज्वाइन करते हैं तो इसीलिए करते हैं कि आप पूछ पाएँ। और सीख करके आने के बाद में फिर अगर ये छुटकू सी जो प्रॉब्लम है, बिल्कुल इस प्रॉब्लम को हम क्या बोलें, मतलब बच्चों वाली प्रॉब्लम है कि प्रॉब्लम भी नहीं है, ये तो चेक करने की चीज़ है। अब ये चार्ज पंप कैसे चेक करोगे, ये अगर आपको नहीं क्लियर सीखने के बाद में भी, ये पीवीडीडी की लाइन क्या काम करती है, वीआरईएफ की लाइन क्या काम करती है, ये अगर आपको नहीं क्लियर हुआ इसकी चेक रीडिंग कैसे होगी, क्या होगी, ये वर्किंग क्या करेगा, रिमूव होने पर, लीकेज शॉर्टिंग होने पर क्या दिक्कत आएगी। अगर ये आपको क्लियरिटी हंड्रेड परसेंट नहीं है तो नहीं हो सकता, फॉल्ट फाइंडिंग और रिपेयरिंग नहीं हो सकता। फिर आपको हर एक चीज़ क्लियर होनी चाहिए। कोई कैप सीरीज़ में है कि कैप पैरेलल में है, कोई कॉइल सीरीज़ पैरेलल में है, क्या काम करेगा, हर एक चीज़ आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर चाहिए और आपके पास लिखित में होना चाहिए कि भैया ये ये प्रॉब्लम ऐसी है। ठीक है, बाकी इस वीडियो को अभी ख़त्म करते हैं यहाँ पे, क्योंकि ये लंबा हो जाएगा और बाकी इसमें इतना ही इन्फॉर्मेशन देना था, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का जो क्वेरीज था जिनको टू जी क्लियर नहीं है, वो बोल रहे हैं कि आप हमें बताएं फाइव जी के बारे में। क्योंकि मैं जब पढ़ाता हूँ किसी स्टूडेंट को कोर्स में, तो सबसे पहले हम बात करते हैं टू जी क्या है, नेटवर्क क्या है, फिर टू जी क्या है, बेस बैंड क्या होता है, फ्रिक्वेंसी क्या होती है, कितने टाइप की होती है, two G, three G, four G में क्या डिफरेंस होता है, हायर बैंड, मीडियम बैंड और लोअर और लोअर बैंड में क्या डिफरेंस होता है, और आपके एरिया में कौन सा बैंड काम करता है। ये सारी चीज़ें पहले हम बेसिक बात करते हैं कि आप काम करेंगे तो किस वे में काम करेंगे। उसके बाद में हम आते हैं मोबाइल फ़ोन में, चिपसेट में, कि अब यहाँ पर कौन सी आईसी लगी है, इसकी हर एक लाइन की रीडिंग क्या होगी, ठीक है, उसका वोल्टेज क्या होगा, हर एक चीज़ फिर एक एक करके आगे बढ़ेंगे। बट अगर कोई यही पूछे कि जिसको अब मान लो फॉर एग्जांपल जिसको नहीं मालूम टीएफटी और एमोलेड डिस्प्ले के बारे में नहीं पता, इसमें डिफरेंस क्या होता है, ऑडियो सेक्शन कितने टाइप के होते हैं, ठीक है, charging section कितने टाइप के होते हैं, टच का सेक्शन कैसे काम करता है, अगर ये सारी बेसिक चीज़ें नहीं पता है और इन सब सेट में आप फंसते हो, फिर भी आप उसको वापस कर रहे हो और कॉल करके कोई यही पूछेगा कि भैया डेड मोबाइल बताते हैं क्या, फॉल्ट फाइंडिंग बताते हैं, अभी क्या इसमें रिप्लाई करें। ठीक है, अभी ये वीडियो को ख़त्म करते हैं। अगर आप में से कोई भी मोबाइल रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। एक अगस्त से new batch शुरू होगा, फ़ीस है मात्र वन ट्रिपल नाइन। ठीक है, तो जो भी भाई ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं और फ़ीस वन ट्रिपल नाइन है, इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा एडिशनल चार्ज इसमें नहीं लिया जाता। वन ट्रिपल नाइन में ही आपका पूरा कोर्स होगा, पूरे आपको चीज़ें बताई जाएंगी जो भी मैं सिखाता हूँ हर चीज़। और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर सिलेबस के बारे में कुछ जानकारी लेना चाहते हैं तो नीचे दिए नंबर पर संपर्क करें और सिलेबस आपको सेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद आप ज्वाइन करना चाहें कर सकते हैं।
बाकी मैं आपसे मिलता हूँ कोर्स में, क्लास में या फिर किसी दूसरे वीडियो में। ओके, यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।